So hi guys welcome back to the MS Editing YouTube channel. So आज का हमारे यहाँ पे photo editing tutorial Lightroom and PicsArt photo editing पर होने वाला है। सो गाइस आज की हम photoediting जो करने वाले हैं वो अपनी instagram स्टोरीज के लिए करने वाले हैं, ताकि आप अपने instagram के लिए कमाल की फ़ोटोज़ को कैसे एडिट कर सकते हो, वो भी सिंपली कुछ स्टेप्स के अंदर। अगर आज आप भी इस टाइप की photoediting को यहाँ पे सीखना चाहते हो जो स्क्रीन पर नजर आ रही है, तो वीडियो को आपको कंप्लीटली लास्ट तक देखना होगा। और अभी तक आपने CHANNEL को SUBSCRIBE नहीं किया है तो रेड वाले बटन को दबाकर CHANNEL को SUBSCRIBE कर देना और साथ के साथ नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर देना, ताकि वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। और जाके आप मुझे instagram पर फॉलो कर सकते हो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो गाइस चलते हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर। सो हाय गाइज, आपको यहाँ पर अपने लाइटरूम ऐप को ओपन कर लेना है। सो गाइज लाइटरूम ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या प्ले स्टोर से जाके फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। सो गाइज आपको क्या करना है कि अपनी फ़ोटो को यहाँ पे लाइटरूम ऐप के अंदर शेयर कर देना है। सो लाइटरूम ऐप के अंदर शेयर करने के बाद में आपकी फ़ोटो यहाँ पे ऑल फोटोज़ में आपको यहाँ पे नज़र आ जाएगी। सो गाइज आपको यहाँ से अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है, ऑल फोटोज़ ओपन कर यहाँ पे आपको नज़र आ जाएगी। सो फोटो को यहाँ पे आने के बाद में सिंपली आपको यहाँ पे कुछ स्टेप्स को यहाँ पे फॉलो करना है। सो आपको सबसे पहले अपनी लाइट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। देन अपनी फ़ोटो की जो भी लाइटिंग है वो आप यहाँ पे करेक्ट कर लीजिएगा। जो हम अपनी फ़ोटो की लाइटिंग यहाँ पे हाईलाइट थोड़ा हम कम कर लेते हैं, देन शेडो थोड़ी सी यहाँ पे शेडो भी कम कर लेते हैं। वाइट को थोड़ा सा यहाँ पे हल्का सा बढ़ाएंगे, देन ब्लैक्स को थोड़ा सा हम यहाँ पे कम करेंगे। और नीचे नेक्स्ट टेम्परेचर वाले ऑप्शन पे जाएंगे, कलर्स वाले पे, जहाँ पे इसकी वाइब्रेंस को थोड़ा सा आपको इंक्रीज करना है। आप यहाँ पे कोई सी भी फ़ोटोज़ आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, बस आपकी फ़ोटो यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड के अंदर होएगी तो बेटर आपकी फ़ोटो यहाँ पे एडिट हो पाएगी। तो अब यहाँ पे हम मिक्स पे जाएंगे, देन यहाँ से अपनी पिक के अंदर जो भी कलर है उनको हम यहाँ पे चेंज करेंगे। सो हमको करना क्या है कि अपनी फ़ोटो का बैकग्राउंड यहाँ पे बिल्कुल ब्लैक एंड वाइट करना है। सो बैकग्राउंड में जो भी कलर्स हमारे यहाँ पे वो हम यहाँ पे वन बाय वन सेलेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम अपने फेस वाले कलर को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। जो ऑरेंज कलर है वो हमारा फेस का कलर है, तो इसकी लुमिनेंस को हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे जिससे हमारा फेस यहाँ पे ब्राइट हो जाएगा। देन सेचुरेशन थोड़ी सी हम यहाँ पे बढ़ा देते हैं। येलो कलर पे जाएंगे तो येलो कलर की सेचुरेशन हम यहाँ पे बिल्कुल माइनस हंड्रेड कर देंगे। ग्रीन की भी हम सेचुरेशन माइनस हंड्रेड कर देंगे। देन नेक्स्ट कलर है उसकी भी सेचुरेशन हम माइनस हंड्रेड कर देंगे। देन ब्लू कलर की सेचुरेशन भी हम माइनस हंड्रेड कर देंगे। जितने भी हमारे यहाँ पे कलर है सबकी सेचुरेशन हम माइनस हंड्रेड कर देंगे। देन जो पिंक कलर है तो इसकी पिंक की हम थोड़ी सी ल्यूमिनेंस बढ़ाएंगे। देन थोड़ा सा यहाँ पे इसको सेचुरेशन भी बढ़ा देंगे ताकि हमारे फेस यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा पिंक टोन हमारे यहाँ फेस में भी नज़र आए। रेड टोन पे जाएंगे, रेड टोन की थोड़ी सी ल्यूमिनेंस हम यहाँ पे बढ़ाएंगे। देन सेचुरेशन थोड़ी सी यहाँ पे इंक्रीज करेंगे। देन यहाँ से उनको राइट डन कर देंगे। राइट डन करने के बाद में नीचे वाले ऑप्शन पे जाएंगे, जहाँ पे से हम थोड़ा सा टेक्सचर यहाँ पे हल्का सा बढ़ाएंगे, फाइव के आसपास, ज़्यादा नहीं फाइव के आसपास टेक्सचर्स बढ़ाएंगे। क्लियरिटी को भी थोड़ा सा यहाँ पे फाइव पे ही रखेंगे। देन विग्नेट को हम थोड़ा सा यहाँ पे कम करेंगे, ऑलमोस्ट फिफ्टी, माइनस फिफ्टी के आसपास विग्नेट यहाँ पे कर देंगे। इसके बाद में नेक्स्ट नीचे ऑप्शन पे जाएंगे हम यहाँ पे ट्राइंगल वाले पे, शार्पिंग को थोड़ा सा हम यहाँ पे बढ़ा देंगे।
जिससे हमारे फेस की काफ़ी अच्छे तरीके से फ़ोटोज़ की यहाँ पे डिटेल्स अच्छी तरीके से यहाँ पे शो करे। देन नॉइस रिडक्शन को भी थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ाएंगे तो हमारे जितना भी नॉइस आ रहा है फेस पे वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा। देन फेस हमारे यहाँ पे स्मूथ हो जाएगा। कलर्स नॉइस को भी यहाँ थोड़ा सा हम हल्का सा इंक्रीज कर देंगे। सो, देख सकते हो कि गाइज हमारी फ़ोटो यहाँ पे पहले किस टाइप की थी, देन अब किस टाइप की यहाँ पे हो चुकी है। सो आपको करने क्या है कि शेयर वाले बटन पे क्लिक करना है और आपको सेव टू डिवाइस में इस फोटो को यहाँ पे सेव कर लेना है। सो इस फोटो को अब अपने PicsArt ऐप के अंदर ऐड करेंगे, जहाँ पे इसमें थोड़े से कुछ पीएनजीस वगैरह यहाँ पे ऐड करेंगे, जिससे आपकी फ़ोटो आपके Instagram and Facebook and WhatsApp सब जगह आपको अपनी फ़ोटोज़ को यूज़ कर सकते हो। काफ़ी अच्छे तरीके से आपके यहाँ फ़ोटो एडिट हो जाएगी सोशल मीडिया पर डालने के लिए। सो, हम अपने इस फोटो को PicsArt ऐप के अंदर ओपन करते हैं। सो गाइस पिक को हमने कर लिया है अपने PicsArt ऐप के अंदर ओपन। तो PicsArt ऐप को भी आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। सो पिक यहाँ पे हमने इंपोर्ट कर ली। इंपोर्ट करने के बाद में हम यहाँ से अब क्या करेंगे, एड फोटोज़ पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। देन यहाँ से एक ग्लो पीएनजीस लेंगे रेड कलर की। सो इस रेड कलर की ग्लो पीएनजीस की साइज़ थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे। देन इसको हम यहाँ पे बैकग्राउंड पे कुछ स्टेप्स यहाँ पे सेट कर देंगे, यानी जिधर भी आप अपनी पिक्स पे यहाँ पे सेट करना चाहते हो वहाँ पे यहाँ पे सेट कर सकते हो। सो हम थोड़ा स्टेप्स यहाँ पे इधर सेट कर देते हैं कुछ इतना साइज बढ़ा के, ताकि रेड टोन हमारे यहाँ बैकग्राउंड पे नजर आए। देन थोड़ी सी हम इसकी ओपेसिटी को डाउन कर देंगे, इतना हम यहाँ पे ओपेसिटी रख देंगे और यहाँ से इसको करेंगे। राइट हैंड करने के बाद में गाइस नेक्स्ट आपको एड फोटो पर क्लिक करना है। देन आपको एक कैमरा फ्रेम पेजेस भी यहाँ पे ऐड कर देनी है। सो, इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इसको ऐड करने के बाद में आपको यहाँ पे ब्लेंड पे जाना है, देन इसको आपको स्कैन कर देना और कुछ स्टेप्स हम इसे यहाँ पे अपने पिक पर सेट कर देते हैं कुछ इतना। यहाँ पे यहाँ पे सेट करने के बाद में यहाँ से हम इसको राइट क्लिक करेंगे, देन टूल्स वाले ऑप्शन पे जाएंगे, क्रॉप पे जाएंगे और नीचे से हम फोटो को यहाँ पे थोड़ा सा क्रॉप कर लेंगे कुछ स्टेप से। तो देख सकते हो गाइस कितनी अच्छी तरीके से हमारी फ़ोटो एडिट हो चुकी है। सो आपको करने क्या है कि आप इफेक्ट्स पे क्लिक करना है यहाँ से, देन आपको यहाँ पे एफएक्स पे जाना है, जहाँ से आपको थर्ड फिल्टर आपको नजर आ रहा होगा डोगर का। तो इस पे जाके आपको सिंपली क्लिक करना है। देन इसकी फेड को आपको ऑलमोस्ट सेवेंटी पे यहाँ पे रखना है और यहाँ से आपको राइट क्लिक कर देना। सो गाइस देख सकते हो कितनी अच्छे तरीके से आपके यहाँ पे सिंपल सी फोटो बेटर एडिट हो चुकी है अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डालने के लिए। सो आपको करना क्या है कि इसको यहाँ पे ड्रॉ टूल्स के अंदर ओपन करना है और डॉट पर क्लिक करके इसको सेव कर लेना है। सो आई होप गाइज आपको ये photoediting का ट्यूटोरियल अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और अभी तक आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।